Good morning to all of you. As you know about me, this is Farhana Khan before of you and I am a part of New Horizon Public School as a Hindi teacher. So today I want to talk about class 7th. Class 7th आप लोगों का हिंदी में सेकंड चैप्टर है Ekta tutne par। हमारी स्टोरी का टाइटल है Ekta tutne par। स्टूडेंट्स, आप लोगों ने वो कहानी तो सुनी होगी, किसान किसान के किसान के पांच बेटे थे, लेकिन उनमें यूनिटी नहीं थी, उनमें एकता नहीं थी। तब किसान ने बोला था जाओ लकड़ियाँ लेकर आओ, तो सब लकड़ियाँ लेकर आए थे। जब किसान ने एक लकड़ी तोड़ी तो वह आसानी से टूट गई थी, लेकिन जब किसान ने वो पांचों लकड़ियाँ तोड़ी तो वो लकड़ियाँ नहीं टूटी थी। स्टूडेंट्स, ऐसी ही ये कहानी है सुनहरा मुर्गा, काला बंदर और लाल अमरूद के पेड़ की। स्टूडेंट, जब तक वो यूनि-, उनमें यूनिटी रहती है तो वो हर मुश्किल का सामना आसानी से कर लेते हैं, लेकिन जब उनमें यूनिटी ख़त्म हो जाती है तो वो वही जो परेशानी पहले जिसका सामना करते थे वही परेशानी उन पर वो हावी पड़ जाती है और वो उसके शिकार हो जाते हैं। स्टूडेंट्स, इस कहानी पर एकता पर बल दिया गया है। यूनिटी, यूनिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर हम यूनिटी होगी हमारे पा-, हमारे साथ में तो हम मुश्किल से मुश्किल काम आसानी से कर सकते हैं। अगर यूनिटी ही नहीं होगी तो इजी से इजी काम हमारे लिए मुश्किल हो जाएगा। तो चलिए आइए पढ़ते हैं Ekta tutne par। सुनहरा मुर्गा अपनी तरह का एक ही था, इसलिए बहुत से कसाईयों की नज़र उस पर थी। काला बंदर भी अपनी तरह का एक ही था, इसलिए चिड़ियाघर के लोग उसे पकड़ने की कोशिश में थे। लाल अमरूद के पेड़ पर लाल लाल अमरूद लगे थे, उसके जैसा भी कोई दूसरा पेड़ वहाँ नहीं था, इसलिए फल वालों से लेकर स्कूल के बच्चों तक उसके अमरूदों का लालच था। पर उन तीनों में मिलकर एक ऐसी योजना बना रखी थी कि कोई उनका कुछ नहीं बिगाड़ पाता था। जब कोई कसाई मुर्गे को पकड़ने के लिए आता तो पेड़ उसे लुभाने के लिए दो तीन पके हुए अमरूद नीचे टपका देता। उन दिनों अम-, अमरूदों की खुशबू ऐसी थी कि कसाई पहले अमरूद चखने लग जाता, उस बीच बंदर दो एक कच्चे अमरूद तोड़कर उस तरह उसके सिर पर निशाना बनाता कि कसाई अपना होश खो बैठता। आखिर जब वह ऊपर की तरफ देखता तो बंदर मुर्गे को पीठ बिठा पर बिठाकर मुंह चिपकाता नजर आता। कसाई हारकर वहां से चला जाता तो उसको पता चलता कि उसका थैला भी गायब है। थैला सामान सहित पेड़ की सबसे ऊंची टहनी पर लटक रहा होता, साथ ही पेड़ साय साय करती करता उसकी हालत का मजा ले रहा होता। अब देखिए, जब मुर्गे को पकड़ने आते हैं तो दोनों पेड़ और बंदर क्या करते हैं? ये तो हमने देख लिया। अब जब चिड़ियाघर के लोग बंदर को पकड़ने आते हैं तो मुर्गा और पेड़ उसकी सहायता किस तरह करता है, देखिए। जब चिड़ियाघर के लोग बंदर को घेरने के लिए आते, तब पेड़ उसे अपनी पत्तियों और शाखाओं में छिपा लेता। किसी की उस पर नज़र नहीं पड़ती। नीचे मुर्गा ज़ोर ज़ोर से पंख फड़फड़ाता, इतनी धूल उड़ा देता कि उनके लिए वहाँ खड़े होकर सांस लेना मुश्किल हो जाता। आखिर वह वहाँ से हटने लगे तो पेड़ अपने सबसे पिलपिले अमरूद नीचे टिप टपका कर उन्हें फिसला देता। वह किसी तरह से गिरते पड़ते वहाँ से लौटते तो उन्हें पता चलता कि उनका बंदर पकड़े, पकड़ने का जाल तो मुर्गे की चोंच में है और मुर्गा पेड़ की सबसे ऊँची टहनी पर बैठा है। थोड़ी देर जान, दूर जाने पर उन्हें पीछे से मुर्गे की बांग सुनाई दे जाती, कुकड़ू कू। लगता जैसे मुर्गा उनका मज़ाक उड़ा रहा है। इसी तरह जब फल फल वाले या स्कूल के बच्चे पेड़ से अमरूद तोड़ने के लिए आते, तब पहले उनका सामान, सामना बंदर से होता। बंदर इस तरह उनके इर्द गिर्द चक्कर काटता और उन्हें डराता कि उनका पेड़ के नज़दीक जाने का हौसला ही ना होता। अगर उन लोगों के पास अपना कोई खाने पीने का सामान होता तो उसे भी वह चट कर जाता। मौका लगने पर किसी के बाल नोच देता, किसी के कानों मेड़ देता। इतने में, इतने पर भी वह लोग पेड़ के नज़दीक पहुँच जाते तो वहाँ उन्हें मुर्गा बचा, बेजान सा तड़पता नज़र आता। मुर्गे की चोंच में एक अमरूद में होती, जैसे कि अमरूद खाकर भी उसकी हालत हो, ये हुई हो। लोग बीमारी के डर से अमरूद तोड़ने का इरादा छोड़कर वहाँ से लौट पड़ते। लौटते हुए यह और पता चलता कि अमरूद के लिए जो टोकरी साथ लेकर आए थे वह बंदर के सिर पर है और बंदर एक मसखरे की तरह आवाज़ें पैदा करता पेड़ की सबसे ऊँची डाली पर बैठा टांगे हिला रहा है। इस तरह वे मज़े से दिन काट रहे थे। एक दिन घनघोर घटाएँ घिर आईं। पहले मूसलाधार वर्षा हुई, फिर ओले बहुत गिरे। जब उन तीनों के साथ मिलकर अपना अपना बचाव करने की योजना बनाई थी, मतलब कि जब उन्होंने ये सोचा था कि अगर कसाई आएगा तो मुर्गी को ये करना है और मतलब बंदर को करना है, और जब चिड़ियाघर वाले आएँगे तो मुर्गे को क्या करना है और पेड़ को क्या करना है, लेकिन उन्होंने इस दिन का तो सोचा ही नहीं था कि इतनी मूसलाधार वर्षा होगी और ओले भी होंगे। तो अब क्या करें। पेड़ अपनी जगह परेशान था, ओलों से उसके सब अमरूद नष्ट हुए जा रहे थे। बंदर का अपनी जगह भीग भीग कर बुरा हाल था, ऊपर से ओलों की मार उसकी जान ले रही थी। मुर्गे की भी हालत खस्ता थी, वर्षा से भारी होकर उसके पंख ही नहीं खुल पा रहे थे, ऊपर से ओलों की छड़ी उस पर गोलियाँ दाग रही थी। ये दोनों छुटकू किसी काम के नहीं, पेड़ बोला। पेड़ ने झल्ला कर सोचा, मैंने आज तक हर मुसीबत में इनकी जान बचाई है, पर आज मुझ पर इतनी बड़ी मुसीबत आई है तो इन्हें अपनी अपनी पड़ी है। मेरी, मेरा हाल तक नहीं पूछा, मदद करना तो दूर रहा। ये तो पेड़ का रहा, पेड़ इस, इस तरह से सोचता है। फिर इस पर मैंने भी क्या साथ ही चुन रखे हैं, बंदर बोलता है। बंदर ने अपने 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 मन में कहा। बंदर ने ठंड से कांपते हुए अपने अपने से कहा, एक पेड़ है जो ज़मीन में गड़ा हुआ होने की वजह से सुरक्षित है। दूसरा पक्षी है जिसे आकाश में उड़ सकने के कारण कोई खतरा नहीं। आज तक मुझसे ये अपनी रखवाली कराते रहे, पर आज मुझ पर इतनी सख्त मुसीबत आ पड़ी है तो दोनों चुपचाप ताकते हुए मज़ा ले रहे हैं, कर कुछ नहीं रहे। बंदर का और पेड़ का तो हो हम का तो हमेशा साथ है। मुर्गे ने मन में कुड़बुड़ाना शुरू किया, मैं क्यों बेवकूफ़ बनकर इन दोनों के बीच फंसा हूँ। आज तक मैं तो इनकी हर मुसीबत को अपनी मुसीबत समझता आया, पर आज तक आज जब मेरी जान बचाने पर आ, आई है बात, तब दोनों को जैसे मेरा पता ही नहीं है। मज़े से बारिश में नहा रहे हैं और मेरी बात तक नहीं पूछ रहे। यानी ये तीनों अपने मन ही मन कहानियाँ बना रहे हैं, लेकिन तीनों ही मुसीबत में अगर ये पूछ लेते तो तीनों की जो आगे हालत होने वाली है वो शायद नहीं होती। तीनों इतने नाराज़ थे कि आपस में उन्होंने बात तक नहीं की। पेड़ चुपचाप अपने अमरूद नष्ट होते देखता रहा, बंदर चुपचाप ठिठुरता रहा, मुर्गा चुपचाप कुड़ता रहा। आखिरकार बारिश थम जाती है। तीनों फिर भी कुछ नहीं बोलते, चुप रहते हैं तीनों। लेकिन फिर क्या होता है देखिए। अगले रोज तक पेड़ की टहनियों पर पड़ा पानी सूख गया, जिस्म सूख गया, मुर्गे के पंख सूख गए, पर तीनों ने आपस में कोई बात नहीं की। पेड़ सोचता रहा, अब आए आए इन दोनों पर कोई मुसीबत तो देखूँगा अपने को कैसे बचाते हैं, मैं अब इनकी कोई मदद नहीं करूँगा। बंदर भी इस, इसी तरह सोचता रहा, मुर्गा भी। तीनों ने सोच लिया कि अब हम मदद नहीं करेंगे एक दूसरे की। उसी रोज एक कसाई आया, वह मुर्गे की तरफ बढ़ा तो पेड़ ने अमरूद नहीं टपकाए, न बंदर ने मुर्गे को अपनी पीठ पर बिठाया, न ही कसाई का थैला उड़ाया। मुर्गा कसाई के थैले में बंद हो गया तो बाकी दिनों दोनों ने सोचा अब पता चलेगा बड़ा मुर्गा बना फिरता है, कसाई मुर्गे को लेकर चला गया। अगले रोज चिड़ियाघर के लोग आए। उन्होंने बंदर को पकड़ने के लिए जाल बिछाया तो पेड़ ने ने वह टहनी ही टूट टूट जाने दी। थोड़ी देर में बंदर जाल में था और चिड़ियाघर के लोग उसे घसीटते हुए लिए जा रहे थे। बंदर ने जब छूटने के लिए हाथ पैर मारे तो उन्हें उन्होंने खूब पीटा। पेड़ ने उसकी ये हालत देखी तो मुस्कुरा दिया। मन में सो, उसने सोचा अब रात दिन पिंजरे में रहना पड़ेगा तो इसे होश आएगा, बड़ा बंदर बना फिरता है। अगले अगले उस उससे अगले दिन बहुत से लोगों ने पेड़ को घेर लिया। पेड़ में ने सहम कर देखा कि उनके पत्थरों और डंडों का कोई जवाब उसके पास नहीं है। तड़ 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 थोड़ी ही देर में उसके सारे अमरूद झाड़ लिए गए। फिर किसी ने कहा कि पुराना पेड़ है, इसे काट कर इसकी लकड़ी जलाने के काम ले ले काम में लेनी चाहिए। एक आदमी के पास कुल्हाड़ी थी, बस उसी समय पेड़ की जड़ पर कुल्हाड़ी चलने लगी। थोड़ी देर में अमरूद टोकरियों में भरकर जा रहे थे और पेड़ की लकड़ियों लकड़ियाँ लोगों के कंधों पर लदकर। एक गिलहरी वहीं रहती थी। मुर्गे, बंदर और पेड़ की आपसी योजना पर वह चकित हुआ करती थी। जब वो पहले योजना बनाते थे, जब उनमें यूनिटी थी। उसने मुर्गे और बंदर के बाद पेड़ को इस हालत में जाते देखा तो लंबी सांस के साथ मन में कहा, जा रहा है ये भी लोगों का चूल्हा जलाने। बड़े दोस्त बने फिरते थे।
स्टूडेंट्स, एकता, यूनिटी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यूनिटी का देख सकते हैं आप लोग, जब तक इन तीनों में यूनिटी रही तो इन्होंने इंसानों का सामना किया, जानवरों ने और एक पेड़ ने इंसानों का सामना किया, इंसानों को अपने पास तक नहीं आने दिया। लेकिन जब इनके, इनकी यूनिटी टूट गई तो क्या हुआ, ये निशाना बन गए अपने अपने, जिस जिस जगह जाना था इन्हें वहाँ वहाँ चले गए ये। I hope students आप लोगों को कहानी सुनकर अच्छा लगा हो एकता टूटने पर।